आज है फिर से एक निया फिंटेस्टिक फ्राइडे और मैं इंड्रा आप सभी के सामने उपस थी तो एक छोटी सी ग्यान से भरी कहानी लेकर एक आदमी ने देखा कि एक गरीब बच्चा उसकी कीमती कार को निहार रहा है उसे रहम आ गया दया आ गई और उसने उस बच्चे को अपनी कार में बिठा लिया बच्चा बोला आपकी कार बहुत महगी है ना आदमी बोला हाँ मेरे बड़े भाई ने मुझे उपहार में दी है बच्चा बोला आपके बड़े भाई कितने अच्छे आदमी है आदमी बोला मुझे पता है तुम क्या सोच रहे हो तुम भी ऐसी कार चाहते हो ना बच्चा बोला, नहीं, मैं भी आपके बड़े भाई जैसा बनना चाहता हूँ, मेरे भी छोटे भाई बेन है न? तो इस कहानी की शिक्षा क्या है? Thought of the day, अपनी सोच को हमेशा उचा रखें, दूसरों की अपेक्षाओं से भी कहीं ज़्यादा उचा कहानी को सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद